तो अभी हम आए हुए हैं भाई Sunny Toyota Etawah पर और हमारे सामने जो खड़ा हुआ है वो है टोयोटा ग्लेंजा का एस वेरिएंट, मतलब कि सेकंड बेस वेरिएंट। और ये जो है CNG प्लस पेट्रोल में आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। काफ़ी लोग जो है माइलेज को लेके बहुत चिंतित रहते हैं और उनको जो है अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए होती है और CNG का ऑप्शन भी जिनको चाहिए रहता है तो उनके लिए जो है काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाती है, जिसमें कि आप जो है CNG प्लस आपको जो है परफॉर्मेंस बेस्ड कार जो है आपको एक देखने को मिल जाती है। तो अब अगर हम इसके फ्रंट लुक की बात करें तो कुछ इस तरीके का फ्रंट लुक आपको देखने को मिलता है। बीच में आपको टोयोटा का लोगो देखने को मिल जाता है और जो है उसमें आप देख सकते हैं क्रोम का यूज़ किया गया है। तो इसमें और टॉप मॉडल की ग्रिल में कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस टॉप मॉडल में आपको कैमरा देखने को मिल जाता है, इसमें आपको कैमरा देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हेडलैम्प के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, प्रोजेक्टर बेस, हेलोजन और जो है यहाँ पर DRLs आपको देखने को मिल जाती हैं। नीचे की तरफ आपको जो है फॉग लैम्प्स इसमें प्रोवाइड नहीं की गई हैं, जो कि आपको टॉप मॉडल में देखने को मिलती हैं। और अप्रोच एंगल आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का दिया गया है यहाँ पर। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको जो है डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगी और गाड़ी के डिमेंशंस, इंजन स्पेसिफिकेशन सभी आपको जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिए गए हैं, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है फ्रंट में टोइंग हुक देखने को मिल जाता है लेफ्ट साइड में। यहाँ पर आपको डबल वाइपर दिए गए हैं। स्प्लैशर की आप प्लेसिंग देख सकते हैं यहाँ पर आपको दी गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको जो है फिफ्टीन इंचेस के स्टील व्हील्स प्रोवाइड किए गए हैं, जिन पर सिल्वर कलर के सिल्वर कलर के व्हील कवर्स आपको जो है दिए गए हैं। यहाँ पर फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स और रियर में आपको जो है ड्रम ब्रेक्स प्रोवाइड की गई हैं। और यहाँ पर ORVM आप देख सकते हैं बॉडी कलर में दिए गए हैं। इंडिकेटर की प्लेसिंग आपको ORVM पे ही देखने को मिल जाती है। बस यहाँ पर कैमरा मिसिंग है जो कि आपको टॉप मॉडल में देखने को मिलता है। साइड प्रोफाइल आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की दी गई है। पच्चीस सौ बीस एम एम का व्हील बेस आपको यहाँ पर ग्लेंजा में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको डोर वाइजर्स देखने को नहीं मिलते हैं। क्वार्टर ग्लास आपको दिया गया है यहाँ पर। रूफ रेल्स भी आपको देखने को नहीं मिलती। एंटीना आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्यूल लिड आपको दी गई है। पचपन लीटर आपको जो है CNG गैस की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं CNG की CNG की बैजिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। High mount stop lamp spoiler पे ही देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको डिफॉगर्स प्रोवाइड किए गए हैं, लेकिन रियर वाइपर आपको देखने को नहीं मिलता। रिवर्स लाइट की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके की आपको देखने को मिलती है। और इसी में आपको जो है एलईडी सेटअप दिया गया है, इंडिकेटर की प्लेसिंग और रिवर्स लाइट इसी में देखने को मिलती है। ग्लेंजा की बैजिंग आप देख सकते हैं और नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स प्रोवाइड किए गए हैं और चार पार्किंग सेंसर यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं एस की बैजिंग, यहाँ पर टोयोटा का लोगो। अब बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो वैसे तो इसमें 318 लीटर का बूट स्पेस आपको देखने को मिलता है, लेकिन क्योंकि ये सीएनजी गाड़ी है तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है स्पेयर व्हील भी रखा हुआ है और सीएनजी टैंक भी रखा हुआ है, तो स्पेस जो है आपको कहीं ना कहीं तो कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है, हर चीज़ आपको जो है नहीं मिल सकती है। और टूल किट वगैरह जो है इसमें आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीएनजी की नोज़ल यहाँ पर आपको दी गई है, यहाँ से जो है आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। पार्सल ट्रे भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। डिपार्चर एंगल की बात करें तो कुछ इस तरीके का डिपार्चर एंगल आपको देखने को मिल जाता है और वहीं नीचे आपको जो है टोइंग हुक देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंटीरियर्स की, क्या क्या फीचर्स आपको जो है इसमें प्रोवाइड किए गए हैं। डोर पैनल आपको जो है कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। डोर हैंडल आपको जो है ब्लैक कलर में दिए गए हैं, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर आपको चारों पावर विंडो कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। ऑटो एडजस्टेबल आपको जो है ओ यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप जो है गाड़ी की विंडोज़ को लॉक अनलॉक कर सकते हैं और ड्राइवर साइड की विंडो आपको जो है ऑटो अप डाउन दी गई है। यहाँ पर स्पीकर की प्लेसिंग और बॉटल होल्डर, कुछ डोर पॉकेट में स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर सॉफ्ट टच का यूज़ किया गया है, कुछ क्लोथ टाइप का, और यहाँ पर भी जो है सॉफ्ट टच का यूज़ किया गया है। मतलब कि आपको जो है यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी, आप जहाँ भी अपना जो है आर्मरेस्ट आपको करना है वहाँ पर आपको सॉफ्ट टच दिया गया है। ड्राइवर सीट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हाइट एडजस्ट का ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है, जो कि टॉप मॉडल में आपको देखने को मिलता है। और यहाँ से जो है आप गाड़ी का फ्यूल लिड और बोनट एक्सेस कर सकते हैं, उसके ऊपर कुछ थोड़ा बहुत स्टोरेज स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप जो है सीएनजी और जो है उस पर शिफ्ट कर सकते हैं पेट्रोल या सीएनजी पर। वहीं आपको हेडलाइट लेवलर देखने को मिल जाता है। अब स्टीयरिंग व्हील की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके का डी कट स्टीयरिंग व्हील आपको जो है इसमें देखने को मिलता है। लेफ्ट में आपको जो है वॉल्यूम कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं और यहाँ से आप नीचे से जो है कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। बीच में आपको टोयोटा का लोगो और राइट साइड में किसी भी तरीके के कंट्रोल्स नहीं मिलते। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ तरीके का देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में आपको जो है हेडलैम्प के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके का एसी वेंट्स का डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है। यहाँ से जो है आप इसको ओपन क्लोज कर सकते हैं और यहाँ पर भी आप सकते हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है उसके सराउंडिंग्स में। सिक्स इंचेज आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, बीच में हैजार्ड लैम्प के कंट्रोल्स, एसी वेंट्स और क्लाइमेट कंट्रोल आपको जो है ऑटोमेटिक मिलता है, ये काफ़ी सही चीज़ है। और वहीं नीचे आपको जो है इसमें ट्वेल्व वोल्ट चार्जिंग सॉकेट और एक जो है यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाती है। नीचे कुछ स्टोरेज स्पेस और दो कप होल्डर का स्पेस देखने को मिल जाता है और five speed manual gear box यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिश का जो है यूज़ किया गया है, जो कि देखने में अच्छा लगता है। और हैंड ब्रेक की टिप आपको सिल्वर फिनिश में मिलती है। आर्म रेस्ट आपको इसमें नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत स्टोरेज स्पेस जरूर दिया गया है। ग्लव बॉक्स की बात करें तो कुछ आपको जो है डिसेंट सा ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है।
डैशबोर्ड का डिज़ाइन आप देख सकते हैं। एच डिस्प्ले इसमें जो है मिसिंग है, जो कि आपको टॉप वेरिएंट में देखने को मिलती है। सनवाइज़र की बात करें तो आपको जो है प्लेन सनवाइज़र मिलता है ड्राइवर साइड में और केबल ने आपको हेलोजन में दी गई है। सनग्लास होल्डर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है और को ड्राइवर साइड का जो सनवाइज़र है उसमें आपको वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है। ग्रैब हैंडल आपको सॉफ्ट होल्ड वाले दिए गए हैं। आईआरवीएम आपको नाइट मोड के साथ दिया गया है, ऑल्दो मैनुअल आईआरवीएम आपको दिया गया है। अब रियर सीट पे चल के रियर का स्पेस वगैरह देख लेते हैं और देखते हैं क्या क्या फीचर्स आपको नीचे पीछे की तरफ दिए गए हैं। डोर पैनल की अगर हम बात करें तो आपको जो है इस तरीके का डोर पैनल डुअल टोन में मिलता है और यहाँ पर भी सॉफ्ट टच का यूज़ किया गया है। हैंड डोर हैंडल आपको जो है बॉडी कलर में भी मिलते हैं, पावर विंडो के कंट्रोल्स और वही जो है क्लोथ का यूज़ यहाँ पर भी किया गया है। स्पीकर की प्लेसिंग, बॉटल होल्डर और डोर पॉकेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब वहीं अगर स्पेस की बात करें तो स्पेस जो है हमको पता है स्पेस में आपको जो है डिसेंट मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेस आपको जो है यहाँ पर मिल रहा है सिक्स फीट हाइट के हिसाब से ड्राइवर सीट को एडजस्ट करने के बाद। बीच में आपको हेलोजन में केबल लैम्प देखने को मिल जाती हैं और ग्रैब हैंडल वही आपको सॉफ्ट फूड वाले यहाँ पर दिए गए हैं। तो यही छोटी छोटी चीज़ें होती हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है। यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस और जो है twelve volt charging socket, although यहाँ पर रियर एसी वेंट्स मिसिंग है और थोड़ा बहुत स्टोरेज स्पेस और नीचे की तरफ आपको देखने को मिल जाता है। हम्प जो है इसमें थोड़ा सा ऊंचा दिया गया है और नॉन एडजस्टेबल हेडरेस्ट और यहाँ पर आर्म रेस्ट आपको रियर सीट पर देखने को नहीं मिलता है। तो यही जो छोटे मोटे डिफरेंसेस हैं, फील गुड फीचर्स हैं, जो अगर आपके लिए मैटर नहीं करते तो आप जो है इस वेरिएंट को ज़रूर कंसीडर कर सकते हैं। आप जो है आराम से डेढ़ से डेढ़ लाख से दो लाख रुपए बचा सकते हैं। तो भाई ये था हमारा टोयोटा ग्लेंजा का रिव्यू। होपफुली आपको जो है ये पसंद आई होगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप किस गाड़ी का रिव्यू देखना चाहते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।